How to fix Zoom can't find white board problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपके जूम एप्लीकेशन पर जो है व्हाइट बोर्ड के ऑप्शन नहीं है या फिर आपको व्हाइट बोर्ड नहीं मिल पा रहा है, तो दोस्तों कैसे आप जो है इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आज की इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसके रिगार्डिंग पर सॉल्यूशंस देने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों व्हाइट बोर्ड को यूज़ करने के लिए आप जब भी दोस्तों मीटिंग पर जाते हैं तो दोस्तों नीचे आपको एक शेयर का ऑप्शन दिखाई देगा, तो उस पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको व्हाइट बोर्ड का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है, शेयर व्हाइट बोर्ड। तो आप दोस्तों उसमें जाके चेक कीजिए सबसे पहले, ठीक है। सॉल्यूशन यहाँ पर करने से पहले दोस्तों आप सबसे पहले तो जाइए मीटिंग पर, ठीक है। मीटिंग पर दोस्तों शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा, उसमें दोस्तों शेयर पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, शेयर व्हाइट बोर्ड। तो उस पर आपको क्लिक करना है और दोस्तों आपका व्हाइट बोर्ड यहाँ पर हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यदि आपको व्हाइट बोर्ड नहीं दिखाई दे रहा है तो ही दोस्तों आप वीडियो को यहाँ पर आगे देख लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको सॉल्यूशन फॉलो करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको सबसे पहले इसलिए ये बात बता रहा हूँ कि आपको कहाँ पर मिलेगा, क्योंकि दोस्तों आपका टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सॉल्यूशन स्टार्ट करने, अ, करने के बाद जो है आप सॉल्यूशन को यहाँ पर देख लोगे, उसके बाद दोस्तों आपको जो है पता लग जाएगा कि कहाँ पर है व्हाइट बोर्ड, उसमें जाके देखेगा, ठीक है। तो उसके बाद आपको व्हाइट बोर्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे अच्छा तो यही है कि आप यहाँ पर सबसे पहले तो जाके चेक कीजिए, ठीक है। शेयर मीटिंग पर जाइए, ठीक है। मीटिंग पर जाने के बाद दोस्तों शेयर का जो ऑप्शन है उसमें क्लिक करके आप चेक कीजिएगा, यदि उसमें है तो ठीक है, यदि उसमें व्हाइट बोर्ड का ऑप्शन नहीं है तो दोस्तों आपको यहाँ पर प्रोसेस फॉलो करना होगा, ठीक है। तो क्या प्रोसेस है मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो शुरू कर लेने के बाद। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ bell icon को भी क्लिक कीजिए। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर जो है वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो है प्ले स्टोर पर जाके जूम क्लाउड एप्लीकेशन को अपडेट करना है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों अपडेट नहीं करने की वजह से कभी-कभी जो है कुछ फ्यूचर वगैरह मिसिंग हो जाते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको जाके सबसे पहले अपडेट करना है। उसके बाद दोस्तों आप जाइए अपने सेटिंग पर, ठीक है, सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके ऐप्स पर जाइए। ऐप्स पर जाने के बाद दोस्तों मैनेज ऐप पर जाइए, ठीक है। तो मैनेज ऐप पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ऑप्शन मिलेगा जूम का, तो जूम पर आपको जाना है। यदि आपको मैनेज ऐप ना मिले तो आपको यहाँ पर इंस्टॉल ऐप, ऐप मैनेजमेंट करके आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर जूम एप्लीकेशन को सर्च कीजिए, यहाँ पर जाइए। उसके बाद दोस्तों इसको कर दीजिए फोर्स स्टॉप, उसके बाद इसको जो है क्लियर ऑल डेटा कर दीजिएगा। तो ये करने के बाद ऐप परमिशन पर जाइए, पूरा परमिशंस को अलाउ कीजिए। साथ ही साथ दोस्तों अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, उसके बाद जूम पर जाइए, साइन इन कीजिए और दोस्तों दोबारा से मीटिंग ज्वाइन करके चेक कीजिए, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। यदि इससे आपका काम हो जाता है, प्रॉब्लम फिक्स हो जाता है तो अच्छी बात है, यदि नहीं होते तो दोस्तों आप जो है एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल कीजिए। ठीक है, तो री इंस्टॉलेशन का प्रोसेस करने के साथ ही साथ दोस्तों आप अपने मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी हमेशा अपडेट कीजिए। सेटिंग पर जाइए, अबाउट फ़ोन पर जाके आप सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हैं। ठीक है, तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट जरूर कीजिएगा। और साथ ही साथ दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको जाके सेटिंग पर टैप करना है और अबाउट पर जाके आपको रिपोर्ट करना है। ठीक है, तो आप दोस्तों यहाँ पर रिपोर्ट कीजिए मीटिंग के ऑप्शन पर जाके, उसके बाद नेक्स्ट कीजिए और दोस्तों अदर्स पे टैप करके आपको जो है स्क्रीन शेयरिंग, ठीक है, स्क्रीन शेयरिंग पर आपको टैप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डिस्क्राइब करना है कि आपका व्हाइट बोर्ड जो है यहाँ पर नहीं आ रहा है या फिर आपको जो भी प्रॉब्लम है। ठीक है, तो आप उसको यहाँ पर डिस्क्राइब भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम 24 घंटे के अंदर पे फिक्स हो जाएगा। तो आप दोस्तों अभी मैं आपको शो करके बताऊंगा कि कहाँ पर आपको मिलेगा। ठीक है, तो आप दोस्तों यहाँ पर सिंपली जाइए अपने मीटिंग पर। तो यहाँ पर दोस्तों मीटिंग स्टार्ट हो जाने के बाद आपको मैं शो करके बताऊंगा, ठीक है, कहाँ पर आपको जाना है और कहाँ पर आपको सर्च करना है मीटिंग। तो यहाँ पर दोस्तों अभी आप देख सकते हैं शेयर का ऑप्शन नीचे में, तो शेयर पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे है शेयर व्हाइट बोर्ड। ठीक है, तो अभी दोस्तों ये है आपका व्हाइट बोर्ड और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें व्हाइट बोर्ड मिल चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों व्हाइट बोर्ड कंप्लीट हो जाने के बाद इसको आप सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं सेव टू एल्बम, उसके बाद आप उसको गैलरी से सेंड कर सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों आप व्हाइट बोर्ड को यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको अभी समझ में आ गया होगा कैसे जो है प्रॉब्लम को फिक्स करना है। ठीक है, और साथ ही साथ दोस्तों कैसे जो है आपको व्हाइट बोर्ड यूज़ करना है। ठीक है, और दोस्तों आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी कैसे करना है। तो उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो भी पसंद आएगा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो पर। Thanks for watching.